नमस्कार, Bk Business Idea channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे नीम फिनाइल बनाने का तरीका। चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दीजिए, जिससे कोई भी वीडियो बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। नीम फिनाइल बनाने के लिए रॉ मटेरियल देख लीजिए। कास्टिक सोडा 100 ग्राम, नीम के पत्ते 200 ग्राम, वाटर 300 ग्राम। बनाने का तरीका, सबसे पहले नीम के ताज़ा पत्ते हम तोड़कर किसी भी स्टील के या कांच के बर्तन में रखेंगे। समझ में आ गया, स्टील या कांच। यह नीम फिनाइल मैं आपको जो बता रहा हूँ, यह सबसे आसान तरीका है और यह एक आपका हाई क्वालिटी का नीम फिनाइल बनकर तैयार होगा। नीम के पत्ते लेने के बाद में अब हमें कास्टिक सोडा लेना है और उसमें उसका तीन गुना वाटर मिलाना है। जैसे हमने 100 ग्राम कास्टिक सोडा लिया है तो 300 ग्राम हम इसमें वाटर मिलाएंगे और इसे 10 मिनट अच्छी तरह से मिला लेना है। कास्टिक सोडा का आप जब भी यूज करें, हाथों में ग्लव्स, मुंह पर मास्क जरूर लगा लें। अब इसे मिलाने के बाद में हम इसे नीम के पत्ते में हम डाल देंगे और इसे हमें एक दिन के लिए रखना होगा। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए, पहले तो आप यह समझ लीजिए कि आप इसमें नीम के पत्ते को खड़ा ही डालें, उसे आपको पीसने की ज़रूरत नहीं है। समझ में आ गया? आप नीम के पत्ते तोड़िए और उसे पानी से अच्छी तरह से धो लेना है और उसके बाद आप कांच के या स्टील के बर्तन में रख लीजिए और उसमें कास्टिक सोडा का हम जो घोल बनाएंगे उसमें हमें डाल देना है। अब इससे यह होगा कि यह कास्टिक सोडा से रिएक्शन करेगा नीम का पत्ता और उसका जो भी लिक्विड होगा वह कास्टिक सोडा के घोल में मिल जाएगा। अब ये देखिए, कास्टिक सोडा का घोल डालते ही ग्रीन कलर का होने लगा है। तो अब इसे हम एक दिन के लिए जब रख देंगे ढक कर, तो यह जितना भी नीम के पत्ते में लिक्विड होगा वह सब कास्टिक सोडा के घोल में मिल जाएगा। और उसके बाद हम इसे एसिड स्लरी से न्यूट्रलाइज कर लेंगे और आपका जितना भी आप क्वालिटी बनाना चाहते हैं, जैसे हल्का क्वालिटी बनाना चाहते हैं, हाई क्वालिटी बनाना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसे बना सकते हैं। इसके लिए आपको यह वीडियो जो है, यह तो पहला पार्ट हो गया, आपको कल एक वीडियो देखना होगा इसका दूसरा पार्ट, उसमें हम इस घोल को एसिड स्लरी से न्यूट्रलाइज करेंगे। समझ में आ गया? तो यह बहुत आसान है और इसे आप बहुत आसानी से बना सकते हैं, बहुत कम रॉ मटेरियल में। देखिए, अब घोल ग्रीन होने लगा है। अब इसे हम ढक कर एक दिन के लिए रखेंगे। तो आपको कल यह वीडियो का दूसरा पार्ट देखना होगा, तभी आपको समझ में आएगा कि यह हमारा फिनाइल कैसा बनेगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन घंटी दबा दें, जिससे कोई भी वीडियो बने आपके पास तुरंत पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।